इस video में हम सीखेंगे UP Scholarship का Renewal Form kaise fill करते हैं। इस video को देखकर आप किसी भी class का Renewal Form fill कर सकते हैं। इस video में हम ओनली Renewal Form के बारे में ही बात करेंगे। तो अगर आपको किसी भी class का Fresh फॉर्म भरना है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Renewal Form fill करने का कंप्लीट प्रोसेस इस video में मैंने आपको बताया है। अगर आप video कंप्लीट देखेंगे तो आपको और कोई video देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए बिना देरी करे शुरू करते हैं।
तो सिंपली आपको UP Scholarship की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वेबसाइट पर जाने के बाद आप यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन की लास्ट डेट भी देख सकते हैं। class 9th और 10th के लिए 7 अक्टूबर लास्ट डेट है और दसमोत्तर कक्षाओं के लिए 7 नवंबर है लास्ट डेट। तो Renewal Form भरने के लिए यहाँ पर आपको स्टूडेंट के ऑप्शन को सिलेक्ट करना है और इसके बाद यहाँ पर आपको रिन्यूअल लॉगिन का एक ऑप्शन मिल जाएगा। तो रिन्यूअल लॉगिन में आपको काफी ऑप्शन मिल जाएंगे। तो Renewal Form भरने के लिए आपको लॉगिन करना पड़ेगा। लॉगिन करने के लिए आपके पास आपका ओल्ड UP Scholarship का रजिस्ट्रेशन नंबर होना चाहिए। अगर आपका ओल्ड रजिस्ट्रेशन नंबर खो गया है तो आप उसे फाइंड कर सकते हैं। इसके बारे में मैंने video बना रखी है कि UP Scholarship का रजिस्ट्रेशन नंबर कैसे फाइंड करते हैं। इस video का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन मिलेंगे जैसे कि pre matric student login, intermediate student login, post matric other than inter student login और post matric other state student login. तो सबसे पहले जो ऑप्शन है वो प्री मैट्रिक स्टूडेंट के लिए है। अगर आपको 10th class का Renewal Form भरना है तो आपको यहाँ पर pre matric student login select करना है और अगर आपको 12th class का Renewal Form भरना है तो आपको इंटरमीडिएट स्टूडेंट लॉगिन सेलेक्ट करना है। और इसके बाद अगर आप कोई कोर्स कर रहे हैं तो आप उस कोर्स की सेकेंड या थर्ड ईयर में हैं तो उस कोर्स में जब भी आपने UP Scholarship के लिए रजिस्ट्रेशन करा होगा उसी रजिस्ट्रेशन नंबर से आपको कंटिन्यू करना है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप कोई कोर्स कर रहे हैं, जैसे कि मान लीजिए आप बीकॉम कर रहे हैं, तो मान लीजिए आप सेकेंड ईयर में हैं और जब आपने फर्स्ट ईयर में UP Scholarship को फॉर्म भरा होगा तो वहां पर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिला होगा, तो सेकेंड ईयर में आपको उसी रजिस्ट्रेशन नंबर से आपको कंटिन्यू करना है। उसके बाद यहाँ पर post matric other state student login का भी ऑप्शन है। तो ये ऑप्शन ओनली उनके लिए है जो अदर स्टेट से यूपी में आकर पढ़ाई कर रहे हैं। तो इस video में मैं अपना खुद का Renewal Form भरकर दिखाने वाला हूँ। Renewal Form भरना काफी आसान है। मैं बीकॉम फाइनल ईयर में हूँ तो इसलिए मुझे यहाँ पर post matric other than inter student login select करना है। तो मेरे सामने नेक्स्ट पेज आ चुका है। तो लॉगिन करने के लिए यहाँ पर मुझे कुछ डिटेल डालनी है, जैसे कि सबसे पहले मुझे यहाँ पर रजिस्ट्रेशन संख्या भरनी है सत्र दो हजार इक्कीस बाईस की, यानी कि पिछले साल की। इसके बाद अपनी जन्मतिथि एंटर करनी है और इसके बाद पासवर्ड यानी कि वेरिफिकेशन कोड डालना है। अगर आप अपना पासवर्ड भूल गए हैं तो आप यहाँ से अपना पासवर्ड रीसेट भी कर सकते हैं। अपना पासवर्ड आपको रीसेट करने के लिए यहाँ पर क्लिक here पर क्लिक करना पड़ेगा। तो इजीली आप अपना पासवर्ड रीसेट कर सकते हैं। इसके बाद लास्ट में आपको एक कैप्चा कोड मिलेगा, उस कैप्चा कोड को नीचे एंटर करना है और इसके बाद आपको सबमिट करना है। तो सिंपली हमने पोर्टल में लॉगिन कर लिया है। आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपकी पर्सनल डिटेल होगी। तो जैसे कि हमारा Renewal Form है तो यहाँ पर आपको कुछ ही डिटेल चेंज करनी है।
आपको थोड़ा बहुत करेक्शन करना है, बाकी की आपकी डिटेल जैसी है वैसे ही रहेंगी। तो यहाँ पर ऑप्शन है नवीनीकरण आवेदन पत्र को संशोधित करें, तो इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अब इसके बाद आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन डिटेल मिलेगी आपको सबसे पहले। तो इसके बाद आपको नेक्स्ट पेज पर जाना है। तो यहाँ पर आपको शैक्षणिक के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो इसके बाद आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको ओनली कुछ डिटेल ही चेंज करनी है, आपकी ऑलरेडी पहले से ही डिटेल फिल है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले चेंज करना है पाठ्यक्रम के वर्तमान सत्र में प्रवेश तिथि। प्रेजेंट में आप जिस क्लास या ईयर में है उसमें आपकी प्रवेश तिथि क्या है वो एंटर करनी है यहाँ पर। इसके बाद आपको अपना एनरोलमेंट नंबर एंटर करना है। अगर आपको नहीं पता तो ये आपको अपने कॉलेज से पूछना होगा। इसके बाद अपनी यूनिवर्सिटी का नेम सेलेक्ट करना है और इसके बाद राशन कार्ड नंबर या अगर आपके पास परिवार आईडी है तो परिवार आईडी यहाँ पर आप डाल सकते हैं। राशन कार्ड नंबर या परिवार आईडी अनिवार्य नहीं है, अगर आपके पास है तो डाल सकते हैं। इसके बाद आपको लास्ट में एक कैप्चा कोड मिलेगा, जैसा ही कैप्चा कोड लिखा है वैसा आपको सामने एंटर करना है। इसके बाद यहाँ पर राइट क्लिक करना है और इसके बाद आपको सबमिट करना है। तो जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो आपकी डिटेल सक्सेसफुली अपडेट हो जाएगी। अब इसके बाद आपको नेक्स्ट पेज पर जाना है। तो यहाँ पर शुल्क संबंधित के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपकी अनुमोदित वार्षिक नॉन रिफंडेबल अनिवार्य शुल्क है। तो अनुमोदित वार्षिक नॉन रिफंडेबल अनिवार्य शुल्क आपको अपने कॉलेज से पूछ लेना है। अगर आपको अभी नहीं पता है तो आप यहाँ पर जो चाहे वो अमाउंट एंटर कर सकते हैं। बाद में आप अपने फॉर्म में करेक्शन कर सकते हैं चेक कराने के बाद फाइनल सबमिट करने से पहले। इसके बाद आपको कैप्चा कोड एंटर करना है और राइट क्लिक करना है और अपडेट पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप अपडेट पर क्लिक करेंगे तो आपकी डिटेल अपडेट हो जाएगी। अब इसके बाद आपको नेक्स्ट पेज पर जाना है, गत वर्ष के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको गत वर्ष की डिटेल एंटर करनी है। आपने प्रेजेंट ईयर या क्लास से पहले जो भी क्लास या ईयर पास की है उसकी यहाँ पर डिटेल एंटर करनी है। तो गत वर्ष का सबसे पहले परीक्षा फल सिलेक्ट करना है। तो जैसे कि मैं पास हुआ हूँ तो मुझे यहाँ से पास सेलेक्ट करना है। यहाँ पर और भी आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे, प्रमोटेड विद मार्क्स और रिजल्ट येट नॉट डिक्लेयर। अगर आपका रिजल्ट नहीं आया है तो यहाँ पर आपको लास्ट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। लेकिन मैं आपसे कहना चाहूंगा कि आप अपना फॉर्म तभी भरना जब आपका रिजल्ट आ जाए। और अगर आपके पास टाइम नहीं है और अभी तक आपका रिजल्ट नहीं आया है और लास्ट डेट ओवर होने वाली हो तो तब आप इमरजेंसी में यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं। आपको यहाँ पर थर्ड ऑप्शन को सिलेक्ट करना होगा अगर आपका रिजल्ट नहीं आया हो। तो मेरा रिजल्ट आ चुका है और मैं पास हूँ तो मुझे यहाँ से पास सेलेक्ट करना है। इसके बाद गत वर्ष की परीक्षा प्रणाली सिलेक्ट करनी है। तो मेरी वार्षिक परीक्षा प्रणाली है। यहाँ पर आपको दो प्रणाली मिल जाएंगी, वार्षिक और सेमेस्टर। जो भी है आपको अपने अकॉर्डिंग वो सिलेक्ट कर लेनी है। अब इसके बाद गत वर्ष की अंक प्रणाली सिलेक्ट करनी है। तो यहाँ पर आपको तीन प्रणाली मिल जाएंगी। तो मेरी वार्षिक परीक्षा अंक प्रणाली है तो मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब इसके बाद यहाँ पर संस्था द्वारा अंकित पूर्णांक पूछे गए हैं, लेकिन ये ऑप्शन ब्लॉक है अभी। अगर आपके में आ रहा है तो यहाँ पर आप एंटर कर सकते हैं। इसके बाद गत वर्ष का प्राप्तांक एंटर करना है, आपके कितने मार्क्स आए थे लास्ट ईयर वो एंटर करने हैं यहाँ पर, और गत वर्ष का पूर्णांक एंटर करना है। तो यहाँ पर आपकी ऑटोमेटिक परसेंटेज आ जाएगी। और इसके बाद अपने शिक्षण संस्थान का नाम यानी कि अपने कॉलेज का नाम यहाँ पर एंटर करना है। आपको यहाँ पर अपने गत वर्ष के स्कूल या कॉलेज का नेम एंटर करना है। अगर आपका प्रेजेंट कॉलेज अलग है और लास्ट ईयर आपका कॉलेज अलग था तो यहाँ पर आपको अपने लास्ट ईयर के कॉलेज का नेम एंटर करना है, क्योंकि यहाँ पर आपको सभी डिटेल गत वर्ष की ही एंटर करनी है। इसके बाद आपको फिर से लास्ट में एक कैप्चा कोड मिलेगा, उसे एंटर करना है और इसके बाद राइट क्लिक करना है और अपडेट पर क्लिक कर देना है। तो हमारी डिटेल अपडेट हो चुकी है। अब इसके बाद नेक्स्ट पेज पर जाना है। ये ओनली अल्पसंख्यक के लिए है, तो अगर आप माइनॉरिटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो ये ऑप्शन आपको तभी मिलेगा। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, बेसिकली यहाँ पर आपको कुछ क्वेश्चन के आंसर देने हैं। जैसे कि सबसे पहले आपसे पूछा गया है क्या भारत सरकार की छात्रवृत्ति योजना में आवेदन किया है। अगर आपने नेशनल स्कॉलरशिप में अभी आवेदन किया है तो यहाँ पर आपको यस सेलेक्ट करना है और इसके बाद नेशनल स्कॉलरशिप में आपका रजिस्ट्रेशन नंबर जो भी है वो एंटर करना है और इसके बाद नेशनल स्कॉलरशिप में किस टाइप में आपने रजिस्ट्रेशन किया है वो यहाँ से सिलेक्ट करना है, नवीन या नवीनीकृत, रिन्यूअल या फ्रेश, अपने अकॉर्डिंग यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैंने कोई भी रजिस्ट्रेशन नहीं करा है तो चलिए मैं यहाँ से नो सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो और भी यहाँ पर आपसे काफी क्वेश्चन पूछे गए हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं तभी आप इन क्वेश्चन का आंसर देना। अगर आप एप्लीकेबल नहीं है, आप क्वेश्चन का आंसर नहीं देना चाहते तो यहाँ पर बाय डिफॉल्ट इन्हें ऐसे ही रहने देना है। ओनली आपको नीचे कैप्चा कोड एंटर करना है और इसके बाद राइट क्लिक करना है और अपडेट पर क्लिक कर देना है। तो हमारी डिटेल अपडेट हो चुकी है। तो अपने एप्लीकेशन फॉर्म में हमें जो भी डिटेल्स अपडेट करनी थी वो हम अपडेट कर चुके हैं। अब इसके बाद होम पेज पर जाना है तो यहाँ पर आपको लेफ्ट साइड में होम के आइकन पर क्लिक करना है। अब जैसे ही आप होम पेज पर आएंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन ओपन हो जाएगा, जांच हेतु आवेदन प्रिंट करें। तो अब आपको एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करना है पीडीएफ में और उसका प्रिंट निकालना है। तो एप्लीकेशन फॉर्म को आपको कॉलेज ले जाकर आपको चेक करा लेना है, कोई डिटेल गलत तो नहीं है। अगर गलत है तो आप करेक्शन कर सकते हैं फाइनल लॉक करने से पहले। तो चलिए अब हम प्रिंट कर लेते हैं अपना एप्लीकेशन फॉर्म। तो यहाँ पर आपको जांच हेतु आवेदन प्रिंट करें इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपका एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा। यहाँ पर आपकी सभी डिटेल होगी, आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये एप्लीकेशन फॉर्म आपको जमा नहीं करना है, ओनली आपको अपनी डिटेल चेक कराने के लिए इस फॉर्म को लेकर जाना है। तो चलिए हम प्रिंट कर लेते हैं। तो प्रिंट दिस पेज पर क्लिक करना है। इसके बाद इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो अगर आपके पास प्रिंटर है तो आप इसका इंस्टेंट प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। अगर आपके पास प्रिंटर नहीं है तो आप इसे पीडीएफ में सेव कर सकते हैं अपने सिस्टम में। तो मेरे पास प्रिंटर नहीं है अभी, तो चलिए मैं इसे पीडीएफ में सेव कर लेता हूं। तो यहाँ पर प्रिंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आप जो भी पीडीएफ का नेम रखना चाहें वो यहाँ पर रख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको सेव पर क्लिक कर देना है। तो ये एप्लीकेशन फॉर्म मेरे सिस्टम में पीडीएफ में सेव हो चुका है। अब मैं इसका प्रिंट आउट निकलवा लूंगा। अगर कोई डिटेल गलत होती है तो इसमें नोट कर सकते हैं और बाद में आप ऑनलाइन करेक्शन कर सकते हैं। तो इसके बाद आपको फिर से होम पेज पर जाना है। तो यहाँ पर आपको बैक के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अगर आपके फॉर्म में कोई गलती निकलती है तो आपको अपने फॉर्म को लॉगिन करना है और इसके बाद यहाँ से आपको अपने एप्लीकेशन फॉर्म में करेक्शन कर लेना है। करेक्शन करने के लिए आपको यहाँ पर सेकंड ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद जो भी डिटेल आपको करेक्ट करनी है वो आप इजीली करेक्ट कर सकते हैं। डिटेल सही करने के बाद सामने कैप्चा कोड एंटर करना है और उसके बाद राइट क्लिक करना है और इसके बाद सबमिट या अपडेट पर क्लिक कर देना है, तो आपकी डिटेल अपडेट हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको और पेज भी मिल जाएंगे। तो जिस भी पेज पर आपकी डिटेल गलत है वहाँ आप सही कर सकते हैं, लेकिन आपको कैप्चा कोड एंटर करने के बाद आपको अपडेट जरूर करना है। राशन कार्ड संख्या या परिवार आईडी कंपलसरी नहीं है, अगर आपके पास है तो आप डाल सकते हैं। तो अगर आप अपनी कोई डिटेल अपडेट करते हैं तो एप्लीकेशन फॉर्म लॉक करने का ऑप्शन ब्लॉक हो जाएगा। तो फिर से अनलॉक करने के लिए आपको जांच हेतु आवेदन पत्र प्रिंट करें पर क्लिक करना है और इसके बाद बैक के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एप्लीकेशन फॉर्म लॉक करने का ऑप्शन अनलॉक हो चुका है। तो अब मेरा एप्लीकेशन फॉर्म पूरी तरीके से सही है। तो चलिए अब मैं फाइनल सबमिट कर देता हूँ। तो ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, फिर ओके पर क्लिक करना है। जैसे ही आप ओके पर क्लिक करते हैं तो आपको तीन दिन तक वेट करना है। हो सकता है आपका एप्लीकेशन फॉर्म कल भी आ जाए।
तो नेक्स्ट डे जैसे ही मैंने अपना फॉर्म लॉगिन कर कर देखा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं संस्था हेतु आवेदन पत्र प्रिंट करने के लिए आ चुका है। जो एप्लीकेशन फॉर्म मुझे अपने कॉलेज में जमा करना है वो यहाँ पर आ चुका है। तो मैक्स तीन दिन तक का टाइम लग सकता है, लेकिन मैंने नेक्स्ट डे चेक करा तो यहाँ पर आ चुका है प्रिंट करने के लिए। तो एप्लीकेशन फॉर्म प्रिंट करने के लिए संस्था हेतु आवेदन प्रिंट करें, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे सामने एप्लीकेशन फॉर्म आ चुका है। तो इस पर क्यूआर कोड भी होगा, तो इसे आपको अपने कॉलेज में जमा करना है। और क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे उनके बारे में नीचे बताया गया है।
ऐसा नहीं है कि सभी डॉक्यूमेंट्स लगाएं आप, जो एप्लीकेबल हैं आप पर वही डॉक्यूमेंट्स आप लगाना।
तो इस तरीके से आप किसी भी class का UP Scholarship का Renewal Form फिल कर सकते हैं। अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट जरूर करना। I hope आपको वीडियो जरूर पसंद आई होगी। तो अगर आपने अभी तक video को लाइक नहीं की है तो लाइक कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में। इस video में बस इतना ही। Thanks for watching.